मशहूर अभिनेता और फ़िल्म निर्माता सुजीत कुमार को फ़िल्मों में ज़्यादातर हिंदी सिनेमा के पहले superstar अभिनेता राजेश खन्ना के दोस्त की भूमिका में देखा गया है। इन दोनों ने साथ में आराधना, इत्तेफाक, आन मिलो सजना, हाथी मेरे साथी, रोटी, महबूबा, अमृत जैसी तमाम फ़िल्मों में काम किया। सुजीत कुमार का नाम हिंदी फ़िल्मों में जितना रहा, उससे कई ज़्यादा नाम उन्होंने भोजपुरी सिनेमा में कमाया। भोजपुरी सिनेमा के दम पर ही उन्हें हिंदी फ़िल्मों में अच्छे किरदार मिले और उनसे उन्हें पहचान मिली। सुजीत कुमार का जन्म 7 फरवरी वर्ष 1934 में बनारस में हुआ। वह किसान परिवार से ताल्लुक रखते थे। सुजीत का परिवार अच्छा खासा रईस था, इसलिए अपनी पढ़ाई के लिए सुजीत ने लंदन जाने का फैसला किया। सुजीत क्रिकेट भी बहुत अच्छा खेलते थे और इसमें भी उन्हें खासी रुचि थी। लेकिन लंदन जाने से पहले उन्होंने सोचा कि क्यों न पहले वकालत की पढ़ाई कर ली जाए। उन्होंने अपने शहर में ही रहकर वकालत की पढ़ाई शुरू की और साथ ही उनका मन कॉलेजों में होने वाले नाटकों में लगने लगा। एक बार की बात है, जब सुजीत ने अपने कॉलेज में एक नाटक में भाग लिया और इस नाटक को देखने के लिए उस समय के मशहूर फ़िल्म निर्देशक फणी मजूमदार आए हुए थे। नाटक में सुजीत का काम मजूमदार को बहुत पसंद आया। इसके लिए सुजीत को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार भी दिया गया। उन्होंने सुजीत को फ़िल्मों में अपना करियर बनाने की सलाह दी। फनी मजूमदार को भरोसा था कि सुजीत फ़िल्मों में कुछ अच्छा कर सकते हैं। फणी मजूमदार की बात सुजीत कुमार के समझ में आ गई और उन्होंने फ़िल्मों में काम करने का मन बना लिया। वह अपने परिवार में इकलौते बच्चे थे, इसलिए किसी ने ज़्यादा विरोध नहीं किया। और सुजीत का काम शुरू हो गया। फ़िल्मों में मजूमदार ने ही सुजीत कुमार को अपनी फ़िल्म आकाशदीप के लिए साइन कर लिया। इस फ़िल्म में धर्मेंद्र, नंदा और अशोक कुमार मुख्य भूमिकाओं में रहे। लेकिन मजूमदार ने इस फ़िल्म में सुजीत कुमार को कोई किरदार नहीं दिया। उन्होंने कहा कि वह फ़िलहाल के लिए सहायक बन जाएँ और अगली फ़िल्म में उन्हें निभाने के लिए किरदार भी मिलेगा। फणी मजूमदार ने सुजीत कुमार से वादा तो कर दिया था और वादे के मुताबिक सुजीत आकाशदीप फ़िल्म में उनके सहायक निर्देशक भी बने।
लेकिन जब यह फिल्म रिलीज हुई तो इसे दर्शकों और समीक्षकों से अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली। जब यह फिल्म नहीं चली तो मजूमदार किसी नए कलाकार के साथ अपनी अगली फिल्म बनाने के बारे में नहीं सोच सकते थे। यह कारण रहा कि सुजीत कुमार फिल्मों में किरदार पाने के लिए संघर्ष करने लगे। सुजीत बहुत से निर्माताओं और निर्देशकों से मिले, लेकिन कहीं बात नहीं बन रही थी। मजूमदार ने ही मशहूर फिल्मकार शक्ति सामंत से सुजीत कुमार की मुलाकात करवाई और शक्ति ने सुजीत को मिलवाया फिल्मकार जिमी निरूला से। जिमी निरूला ने भी सुजीत कुमार को फिल्मों में अभिनय का काम नहीं दिया, बल्कि उन्होंने सुजीत को काम दिया एक सहायक निर्देशक बनने का। सुजीत कुमार को इसी बीच नासिर हुसैन और कुंदन शाह ने एक भोजपुरी फिल्म के लिए साइन किया, लेकिन बाद में इनको फिर से निकाल दिया गया और फिल्म अभिनेता असीम कुमार को ले लिया गया। फिर सुजीत ने ऐसे जमाई धा। भोजपुरी फिल्मों के मशहूर फिल्म निर्माता बच्चू भाई शाह ने सुजीत कुमार से संपर्क किया और उनके साथ अपनी फिल्म विदेसिया बनाई। इसके साथ ही लगातार सुजीत कुमार भोजपुरी फिल्मों में काम करते रहे और धीरे-धीरे एक बड़ा नाम बन गए। इसमें उन्हें साल भर का समय भी नहीं लगा। लेकिन उसके बाद इन्हें हिंदी फिल्मों से भी ऑफर मिलने लगे और इनकी एंट्री हिंदी फिल्मों में भी हो गई। उन्होंने हिंदी फिल्मों में कदम रखा सईदा खान के साथ एक साल पहले फिल्म से। यह फिल्म ठीक-ठाक चली। इसके बाद उन्हें बीके आदर्श की फिल्म लाल बंगला में देखा गया, जो अच्छा काम कर गई। अपने करियर के शुरुआती दौर में सुजीत कुमार ने मुख्य अभिनेता के तौर पर कई फिल्में की, लेकिन इन्हें दर्शकों से बहुत ज्यादा प्यार नहीं मिल रहा था। इस चक्कर में सुजीत कुमार ने फैसला कर लिया कि वह फिल्मों में मुख्य नहीं बल्कि सहायक अभिनेता बनकर काम करेंगे। फिर तो सुजीत कुमार को धर्मेंद्र के साथ आंखें और राजेश खन्ना के साथ इत्तेफाक, आराधना जैसी फिल्मों में देखा गया। सहायक भूमिका में सुजीत कुमार का काम दौड़ने लगा और उनकी फिल्मों में गहरी पहचान बन गई। सुजीत कुमार सबसे अच्छे दोस्त बने राजेश खन्ना के और इन दोनों ने साथ में बारह फिल्मों में काम किया। इनमें आराधना, इत्तेफाक, आन मिलो सजना, हाथी मेरे साथी, अमर प्रेम मेरे जीवन साथी, रोटी, महबूबा, अवतार, आखिर क्यों और अमृत जैसी फिल्में शामिल हैं।
इन फ़िल्मों में सुजीत कुमार ने यादगार काम किया। हालाँकि उन्होंने अपने काम के लिए कोई पुरस्कार नहीं जीता, लेकिन उन्हें राजेश खन्ना की दोस्ती ज़रूर मिली। सिर्फ़ पर्दे पर ही नहीं, बल्कि पर्दे के पीछे भी राजेश और सुजीत की दोस्ती बहुत गहरी थी। जितेंद्र और राकेश रोशन के साथ भी सुजीत का अच्छा याराना रहा। इनके साथ तो सुजीत जिम भी जाया करते थे। सुजीत कुमार अपने करियर के अंतिम दौर में फ़िल्मों में अभिनय छोड़कर निर्माता बन गए। उन्होंने फ़िल्मों और टीवी में भी भरपूर काम किया। बताया जाता है कि राकेश रोशन के बेटे ऋतिक रोशन को फ़िल्मों में लॉन्च करने की ज़िम्मेदारी सुजीत कुमार ने उठाई थी। सुजीत उन्हें अपनी फ़िल्म से लॉन्च करने वाले थे, लेकिन ऐसा हो न सका। ऋतिक को लेकर सुजीत ने जो फ़िल्म साइन की थी, उसमें देरी हो गई। और उससे पहले ऋतिक के पिता राकेश रोशन ने ही उन्हें फ़िल्म कहो ना प्यार है से लॉन्च कर दिया। पाँच फरवरी वर्ष 2010 को 75 साल की उम्र में सुजीत कुमार ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। वह तीन साल से कैंसर से जूझ रहे थे। सुजीत के निधन के तीन दिन बाद उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए मुंबई के जुहू पीवीआर के पीछे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन में एक प्रेयर मीट का आयोजन किया गया, जिसमें पूरा कपूर खानदान, राकेश रोशन समेत उनके सभी संबंधी और राजेश खन्ना भी पहुँचे। सहायक किरदारों में सुजीत कुमार बहुत बेहतरीन काम करके गए और कई फ़िल्मों में वह यादगार विलेन भी बने।